त्रिपाठीस रसोई में बड़ा नाटक इमली टीवी धारावाहिक की कहानी को मसाला देने वाला है। चल रही कहानी के अनुसार आदित्य और मालिनी एक साथ रह रहे हैं, जबकि इमली ने मेथी के लिए चतुर्वेदी हाउस में स्थानांतरित कर दिया। जैसे ही इमली त्रिपाठी हाउस में वापस आती है और मालिनी को आदित्य के लिए चाय बनाते हुए देखती है, वह उसकी सेवा करती है। हालाँकि मालिनी ने इमली को रोक दिया और उसे बताया कि वह केवल आदित्य को चाय परोसेंगी क्योंकि उसने इसे बनाया था। यह रसोई के नाटक को तेज करता है क्योंकि इमली मालिनी से अनुरोध करता है कि वह इतनी छोटी चीज को छोड़ दे, जबकि मालिनी वापस कदम रखने के लिए तैयार नहीं है। अंत में यह वह जगह है जहां इमली को मालिनी के बुरे पक्ष को देखने के लिए मिलता है क्योंकि जब वह बोल्ड हो जाती है और आदित्य के लिए चाय परोसने का आग्रह करती है। मालिनी ने झटके से अपना हाथ हिलाया और चाय फेंक दी जो सचमुच उसे हिला देती है। इमली ने अपने अधिकारों के लिए एक साहसिक कदम उठाते हुए मालिनी की हर बुरी चाल को पीछे छोड़ दिया। अंत में इमली टीवी धारावाहिक के आगामी मोड़ में इंतजार खत्म हो गया है। इमली के यहाँ आने से पहले मालिनी का सबसे प्रतीक्षित मोड़ सामने आ रहा है और हम नहीं चाहते कि आप इसे याद करें। जैसे ही इमली त्रिपाठी हाउस में लौटती है, वह मालिनी को आदित्य के लिए चाय बनाते हुए देखती है। जबकि इमली चाय को आदित्य में ले जाता है, मालिनी उसे रोकती है और उसे खुद लेने के लिए जिद्दी हो जाती है क्योंकि उसने इसे बनाया है, न कि इमली। इमली को एक बड़ा झटका लगता है जब गुस्से में मालिनी अपना हाथ बंद कर लेती है और फर्श पर चाय फेंक देती है। और यह वह जगह है जहां इमली अंत में मालिनी के नकारात्मक पक्ष को देखता है। मालिनी के दिल में उसके लिए इतनी नफरत देखकर इमली हैरान रह गई। अब यह देखना बेहद तेज हो जाएगा कि इमली अपने प्यार के लिए कैसे खड़ी होगी और वह मालिनी से अपनी शादी की रक्षा कैसे करेगी।